हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज हम आप लोग को Shri Chitra Tirunal institute for medical sciences and technology की तरफ से जो वैकेंसी आई हुई है उसके बारे में कंप्लीट डिटेल्स देने वाले हैं कि उसका सैलरी कितना है, क्वालिफिकेशन क्या रहेगा, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, उसका सिलेबस क्या रहेगा और उसमें जितने भी तरह की जो भी डाउट्स आपके रहेंगे उसमें सारे क्लियर हो जाएंगे। तो आप लास्ट तक बने रहिए और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको आने वाले फ्यूचर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। चलिए अब आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन की तरफ ले चलते हैं। तो चलिए सबसे पहले पहला नोटिफिकेशन आपको बताते हैं कि जो पहला जो इसमें वैकेंसी आया हुआ है वो technician M A R A C post के लिए आया हुआ है। चलिए इसका बात करते हैं कि क्वालिफिकेशन और इसमें एक्सपीरियंस कितना मांगा गया है। तो इसमें जो क्वालिफिकेशन आपका है वो मिनिमम टेंथ पास होनी चाहिए और I T I trade certificate होने और I T I trade certificate होनी चाहिए एम ए आर ए सी के द्वारा। अब जो थर्ड पॉइंट इसका जो है, आपको कम से कम दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए किसमें, जो सेंट्रल अकाउंट प्लांट है और एलिट इंस्टॉलेशन एंड रेफ्रिजरेटर का है उसमें मेंटेनेंस और ऑपरेशन में आपका दो साल का एक्सपीरियंस होनी चाहिए। अब चलिए बात करते हैं इसमें दूसरा पॉइंट में कि इसका नेचर या फिर पीरियड ऑफ जो एम्प्लॉयमेंट है वो कितने दिन के लिए। इसका जो नेचर सबसे पहले कि ये परमानेंट आपका जॉब नहीं रहेगा, ये टेम्प्ररी जॉब है और ये maximum one eight one seventy nine days लिखा, लेकिन मान के चलिए ना वन एट्टी डेज सेवेंटी मतलब सिक्स मंथ का आपका जॉब रहेगा ये। उसके बाद बात करते हैं कि इसमें जो नंबर ऑफ वैकेंसी है वो जनरल के लिए तीन वैकेंसी है, ओबीसी के लिए दो वैकेंसी और एससी के लिए एक वैकेंसी है। और इसमें जो मंथली आपका जो सैलरी मिलेगा वो उन्नीस हज़ार मिलेगा और इसमें जो एज लिमिट है वो इकतीस दस दो हज़ार बीस तक आपका थर्टी ईयर होना चाहिए। इसका जो वेन्यू है यानी कि इसका जो लोकेशन है आपका वो fourth floor Achutha Menon centre for health science studies of the institute at medical college campus Thiruvananthapuram में आपका ये वेन्यू इसका रहेगा। उसके बाद इसका time and date of selection जो रहेगा वो साढ़े दस बजे रहेगा, छः नवंबर 2020 को साढ़े दस बजे आपका जो है वहाँ पे आपका टाइम रहेगा इसका। उसके बाद इसका जो मोड ऑफ सिलेक्शन जो होगा यानी कि सिलेक्शन प्रोसेस जो आपका होगा वो रिटन टेस्ट होगा और स्किल टेस्ट दोनों इसमें हो सकता है, कोई भी हो सकता है। और इसका जो रिपोर्टिंग टाइम आपका जो है वो नौ बजे आपको जाना है मॉर्निंग में। अब चलिए बात करते हैं सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है उसके बारे में कि अब आप जब वहाँ पे आपको बुलाया जाएगा तो आपके साथ क्या-क्या आपको लेना है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपको लगेगा वहाँ पे, वो आप चलिए एक बार ध्यान में रखिएगा कि आपका जो भी सर्टिफिकेट है यानी कि जिसमें कि एज का प्रूफ दिया हो, क्वालिफिकेशन का प्रूफ दिया हो, एक्सपीरियंसेस का क्वालिफ मतलब प्रूफ दिया, वो सब आपको ज़रूर ले जाना वहाँ पे। और जो भी candidates belonging to S C S T O B C O B C should submit valid caste certificate, यानी कि जो भी कैंडिडेट एस सी एस टी या ओ बी सी से बिलोंग करते हैं उनको एक वैलिड कास्ट सर्टिफिकेट लेते जाना है। और इसमें एक चीज़ और ध्यान रखना है कि कम से कम आपका जो जो सर्टिफिकेट होगा वो रिवेन्यू ऑफिसर तक ही वो मतलब इशूड होनी चाहिए, उस तहसीलदार के नीचे वाला रैंक से नहीं होना चाहिए, वो इशूड नहीं होना चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है, नहीं तो आपका जो भी वैकेंसी वो जनरल के लिए माना जाएगा। अब चलिए दूसरे जो नोटिफिकेशन है उसके और चलते हैं और उसमें आपको दिखाते हैं कि दूसरी वैकेंसी जो है किस पोस्ट के लिए आई हुई है। चलिए दूसरी पोस्ट में मिलते हैं। और दूसरी जो वैकेंसी आई हुई है वो टेक्नीशियन सी एस आर के लिए आई हुई है। अब चलिए इसमें बात करते हैं इसका क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस क्या-क्या मांगा गया है। तो इसका जो क्वालिफिकेशन है वो मिनिमम आपको टेंथ पास होनी चाहिए और I T I certificate होना चाहिए इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक्स या फिर मैकेनिकल मेडिकल इलेक्ट्रॉनिक्स में, और दो साल का आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए स्टेरिलाइजेशन वर्क में हॉस्पिटल में मिनिमम हंड्रेड बेड्स के लिए। उसके बाद इसका पीरियड या और जो नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट है वो टेम्प्रोरी रहेगा और इसमें भी आपका जो मैक्सिमम पीरियड जो रहेगा वो वन सेवेंटी नाइन डेज रहेगा, यानी कि सिक्स मंथ। और इसमें जो नंबर ऑफ वैकेंसी है वो जनरल के लिए एक वैकेंसी है और ओबीसी के लिए एक वैकेंसी है। और इसका भी जो मंथली सैलरी है वो भी इसमें नाइनटीन थाउजेंड है, यानी कि उन्नीस हज़ार है। और इसका जो एज लिमिट है इकतीस दस दो हज़ार बीस तक आपका कम से कम तीस साल होनी चाहिए। इसका जो वेन्यू है सेम लोकेशन वही है जहाँ पे आपको पहले नोटिफिकेशन में बताए थे, fourth floor Achutha Menon centre for health science studies of the institute and medical college campus Thiruvananthapuram. और इसका जो टाइम और जो डेट ऑफ सिलेक्शन है इसका साढ़े दस बजे ही आपका जो होगा। और ये जो है ये वो छः तारीख को था, ये दस नवंबर को है, दस नवंबर दो हज़ार बीस को, ये ध्यान में आपको रखना है। इसका जो मोड ऑफ सिलेक्शन जो है इसका भी वही है, रिटन टेस्ट है और स्किल टेस्ट है। और इसका भी जो रिपोर्टिंग टाइम है वो नौ बजे ही है। और उसमें जो आपको बताए थे कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपको ध्यान में रखना है, तो इसमें भी एक बार आप ध्यान से पढ़ लीजिए कि इंस्टी-, इंस्ट-, interested candidates may appear for the selection along with biodata, आपको बायोडाटा ले जाना है, original and attested copies of certificates to prove certificates to prove their age, qualification, experience, caste, non creamy layer से होनी चाहिए for OBC candidates issued by revenue officer not below the rank of tehsildar. यानी कि आपको जो डॉक्यूमेंट ले जाना है वो एज को प्रूव करे, क्वालिफिकेशन को प्रूव करे, एक्सपीरियंस को प्रूव करे या कास्ट, ये सारे सर्टिफिकेट आपको ले जाना है। यानी कि कास्ट सर्टिफिकेट ले जाना है आपको, एज, एज जिसमें प्रूव करता है वो सर्टिफिकेट ले जाना है, क्वालिफिकेशन के लिए जो सर्टिफिकेट प्रूव करता है वो ले जाना है। उसके बाद एक जो इसमें और एक वही सेम बात है, इसमें ध्यान रखना है कि जो आपका कास्ट सर्टिफिकेट या जो भी सर्टिफिकेट है वो मिनिमम रेवेन्यू ऑफिसर तक ही इशूड होनी चाहिए, उसके नीचे तहसीलदार के नीचे नहीं मतलब इशूड होनी चाहिए, नहीं तो आपको फिर वो कैंसिल कर देगा या तो फिर आपको जनरल में ही डालेगा। चलिए फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होगी और आपको कुछ डाउट्स रह गए होंगे तो कमेंट करके बता सकते हैं, मैं हेल्प के, करने के लिए हमेशा रेडी हूँ। तब तक के लिए बाय।